अनलॉक कोड का प्रोसीजर सेक्यूरिटी कोड अनलॉक का प्रक्रिया 183SZS एवं 183IZI3 मॉडल में इस प्रक्रिया का इस्तमाल कर सकते हैं यॉनिट में जैसे पावर आन करेंगे डिस्प्ले पर आपको दो डिजिट का सेक्यूरिटी कोड नज़र आएगा कस्टमर का इंडोर सिरिल नंबर एवं आउटडोर सिरिल नंबर और कॉल नंबर साथ में रखे और कॉल सेंटर कॉल करे कॉल सेंटर पर दो डिजिट का कोड बताए कस्टोमर के रेजिस्टर नमबर पर अनलॉक कोड SMS पर जाएगा कस्टोमर के मेल एडी पर भी SMS कोड जाएगा यदि 10 मिनिट के अंदर कोड नहीं मिलने के अवस्ता में वोल्टास एरिया सर्विस मैनेजर या ब्रैंड सर्विस मैनेजर को संपत करें जैसे ही अनलॉक कोड मिल जाता है तो रिमोट आउन करें और सेवर की 10 सेकेंड तक प्रेस करें 10 सेकेंड के बाद जीरो आंख ब्लिंक करने लगेगा माइनस एवं प्लेस बटन से अनलॉक कोड के डिजिट सेलेट करें अनलॉक कोड के 5 डिजिट होते हैं एक एक करके आपको सेलेट करना है जैसे कि अगर 9 सेलेट करना है तो प्लस बटन दबाए जीरो से लेके 9 जब जीरो से लेके 9 तक आजाएगा तब प्लस बटन रिलीस करें वापस जीरो ब्लिंकिंग नेक्स डिजिट में होगा यही प्रक्रिया 5 डिजिट का कोड जब तक एंटर करते हैं तब तक जारी रखें जैसे 5 डिजिट कम्पलीट होते हैं रेमोट को यूनिट के तरफ पॉइंट करें और 6 सेकंड बाद आपको तीन बार यूनिट पर यू यल ब्लिंक होता हुआ नजर आएगा छे बीप साउंड छे बार बीप साउंड सुनाई देगा इसके बाद यूनिट अनलॉक हो गया आप यूनिट को नॉर्मल यूनिट के जैसा यूस कर सकते हैं यदि सिंगल बीप आ रहा है तो वापस प्रक्रिया शुरू से धोराएं झाल झाल